नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। पांच दिन पहले capital tv ने यह खुलासा किया था कि कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठतम नेता, मध्य प्रदेश के सबसे बड़े नेता Kamal Nath Bharatiya Janata Party में शामिल होने जा रहे हैं। आज उस खबर की पुष्टि हो गई और तारीख भी आ गई कि 19 तारीख को Kamal Nath Bharatiya Janata Party में शामिल होंगे। सिर्फ वही नहीं बल्कि मध्य प्रदेश के अंदर जो अकेला कांग्रेस पार्टी का सांसद है Kamal Nath के बेटे, वो भी Bharatiya Janata Party में शामिल होने जा रहे हैं। बड़ी खबर है, लेकिन सवाल कई सारे उठेंगे Bharatiya Janata Party पे भी और कांग्रेस पार्टी के ऊपर भी। लोग सवाल पूछेंगे कि ऐसी क्या बात हो गई कि जिस शख्स ने अपनी पूरी जिंदगी 40-45 साल कांग्रेस की सेवा में लगा दी, अब जब वो करीब 80 साल का हो गया है तो वो पार्टी क्यों बदल रहा है? ऐसी क्या वजह है कि जिस शख्स को मुख्यमंत्री के चेहरे के रूप में अभी 3-4 महीने पहले कांग्रेस पार्टी मध्य प्रदेश में पेश कर रही थी, वो चेहरा अब दूसरी पार्टी विपक्षी खेमे में चला गया है। राहुल गांधी, सोनिया गांधी के नेतृत्व पे सवाल खड़े होना बहुत ही लाजमी है। क्या हुआ है और क्यों Kamal Nath पाला बदल रहे हैं, ये जानने और समझने की जरूरत है। और यह आपको बताएगा कि किस तरीके से राहुल गांधी अपनी मिल्कियत, अपनी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की तरह कांग्रेस पार्टी को चलाना चाहते हैं। आपको ताज्जुब होगा, आप हंसेंगे भी कि एक छोटी सी घटना के ऊपर मामला इतना बड़ा होता चला गया और राहुल गांधी की जिद, उनकी अकड़ और उनका जो अभिमान घमंड है वो इस तरह से सर पे चढ़ के बोलता है कि उन्होंने ये भी ख्याल नहीं रखा कि अगर Kamal Nath मध्य प्रदेश में Bharatiya Janata Party में शामिल हो जाते हैं तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस पार्टी कहीं की नहीं रहेगी।
जो बची खुची इज्जत बची हुई है वो भी खत्म हो जाएगी। क्या हुआ है? ये कहानी की शुरुआत है जब असेंबली के इलेक्शंस हो रहे थे। Kamal Nath के हाथ सब कुछ दे दिया गया। Kamal Nath ने अकेले कांग्रेस पार्टी की पूरे कैंपेन की कमान अपने हाथ में रखी थी। दिल्ली से पैसे नहीं गए, Kamal Nath सब कुछ खुद ही देख रहे थे, मतलब he was in charge of the whole campaign. अब इस दौरान एक घटना घटी, कई सारी घटनाएं घटी, लेकिन एक घटना जिसके बाद राहुल गांधी और Kamal Nath के बीच रिश्ते खराब हो गए, वो घटना थी कि सुनील कानूगोलू, ये स्ट्रेटजिशियन है, रणनीतिकार हैं, राहुल गांधी के बड़े चहेते हैं। मध्य प्रदेश की के पूरे इलेक्शंस को देखने के लिए वो मध्य प्रदेश में थे और वहां वो Kamal Nath के घर में ही रुके हुए थे। लेकिन दोनों के बीच विवाद होता है। विवाद इतना बड़ा हो जाता है कि Kamal Nath उनको अपने घर से बाहर निकाल देते, कहते कि नहीं भाई जाओ कहीं और व्यवस्था करो। छोटी सी बात है, दो व्यक्ति के बीच किसी वजह से कोई बात हो गई। कानूगोलू ने फौरन राहुल गांधी को फोन किया। तो एक मैच्योर व्यक्ति क्या करेगा? वो सीधे सीधे Kamal Nath से बातचीत करेगा। आपने Kamal Nath जैसे बड़े लीडर जो आपके पिता के समकक्ष थे, आपके पिता के साय की तरह वो कांग्रेस पार्टी में काम करते रहे, कई सारे आरोप भी अपने सर पे लिया, आप उसका निरादर करके ये कल के जुम्मा जुम्मा चार दिन हुआ एक व्यक्ति आया है जो आपके हिसाब से लगता है कि बहुत बड़ा ज्ञानी है राजनीति का, तो कम से कम आपको ये ख्याल रखना चाहिए था। आपने Kamal Nath से इस मसले में बातचीत नहीं की, आपने फोन कर दिया सुरजेवाला को, और सुरजेवाला उनके लिए अलग जगह की व्यवस्था कर रहे हैं। और उसके बाद से यह बताया जाता है कि राहुल गांधी इतने नाराज हो गए कि मेरे आदमी को आपने क्यों इस तरह से कर दिया, और दोनों के बीच बातचीत बंद हो गई। और जब चुनाव नतीजे आए, कांग्रेस पार्टी हार गई, तब तो और भी मामला खराब हो गया। सारे लोग डिप्रेशन में तो चले ही गए। लेकिन इसके बाद क्या होता है? आपका गुस्सा, आपका बर्ताव जब आपकी सेना, आपकी टीम हारती है, वही एक रियल नेता, एक लीडर का टेस्ट होता है कि अपने हारे हुए सेना के साथ आप बैठ के उनमें ऊर्जा का संचार करते हैं। लेकिन राहुल गांधी ने ठीक उल्टा किया। जिस व्यक्ति के हाथ में पूरे मध्य प्रदेश की कमान थी, आपने उस पटवारी को बना दिया जो नॉन कमलनाथ का विरोधी है। मतलब आपने पहला सिग्नल दे दिया कमलनाथ को, यू आर नॉट रिक्वायर्ड। और यह बताया जाता है कि जब आपने ये पटवारी को आपने अध्यक्ष बना दिया, मध्य प्रदेश की कमान दे दी, उसके बारे में कमलनाथ से आपने पूछताछ तक नहीं की। तो ये साफ-साफ सिग्नल था कि कांग्रेस में अब आपके लिए कोई जगह नहीं है। बातचीत बंद। कई बार मिलने की कोशिश की कमलनाथ ने सोनिया गांधी से, मुलाकात नहीं हो पाई। और उसके बाद पिछले फ्राइडे को, ये कल वाला नहीं, इसके पहले वाले फ्राइडे को दिल्ली में बड़ी घटना घटी। शिवराज सिंह चौहान भी दिल्ली में, चीफ मिनिस्टर यादव वो भी दिल्ली में, कमलनाथ भी दिल्ली में, लेकिन मीटिंग्स अलग-अलग जगहों पे हो रही थी। कमलनाथ की मुलाकात सोनिया गांधी से हुई। राज्यसभा के चुनाव हैं, उन्होंने कहा कि अब मुझे राज्यसभा में आ जाना चाहिए। सोनिया गांधी ने कोई जवाब नहीं दिया और उनको ये बात समझ में आ गई कि राहुल गांधी नहीं चाहते कि अब वो कोई एक्टिव रोल में रहे। अब कमलनाथ के ऊपर अगर आप ये एक्शन लोगे तो वो तो ये भी सोचेंगे कि मेरे बेटे को भी साइडलाइन कर दिया जाएगा। तो एक कारण ये कि जब आपने पूरी तरीके से कमलनाथ को एक कॉर्नर में धकेल दिया तो वो व्यक्ति चुप तो बैठेगा नहीं। दूसरी चीज, सिर्फ एक सीट पिछली बार कांग्रेस पार्टी को आई थी, वो छिंदवाड़ा, वहां कमलनाथ के बेटे की जीत हुई थी। तो ये सारी चीजें चल रहा था बीजेपी के अंदर कि इस बार राजस्थान की तरह, गुजरात की तरह सारी की सारी सीटें जीतनी है। तो ये पिच किया जा रहा था बीजेपी की तरफ से कि छिंदवाड़ा में इस बार शिवराज सिंह चौहान को खड़ा किया जाएगा। 2014 में कांग्रेस पार्टी उस सीट पे जीती थी, सवा लाख के आसपास वोट मार्जिन था। 2019 में भी जीत गई। कमलनाथ के बेटे मात्र सैंतीस हजार वोट से जीते, मतलब उनकी स्थिति भी डमाडोल हो रही थी।
तो राज्यसभा नहीं गया, जा पाएंगे Kamal Nath, लोकसभा नहीं जा पाएंगे उनके बेटे, और राहुल गांधी के साथ रिश्ता खराब, बड़ा कोल्ड रिसेप्शन, बहुत ही अच्छे ढंग से अच्छे माहौल में सोनिया गांधी से इनकी मुलाकात नहीं हुई, तब तो पाला बदलना था। और Bharatiya Janata Party वो अपने उस टारगेट पे चल रही है कि हर राज्य में जहां जहां Bharatiya Janata Party है वहां 50% से ज्यादा वोट प्राप्त करना है हर सीट के ऊपर, ताकि आने वाले समय में कभी कोई गुंजाइश, कोई डाउट न रहे कि कोई उनको वहां चुनौती भी दे सकता है। तो Kamal Nath की बातचीत केंद्रीय नेताओं से हुई Bharatiya Janata Party के, और जिस दिन सोनिया गांधी से उनकी मुलाकात हो रही थी Kamal Nath की, शिवराज सिंह चौहान और सीएम यादव वो अमित शाह और प्रधानमंत्री मोदी से मिल रहे थे। मतलब उन लोगों को यह फैसला बताया जा रहा था, तारीख तय की जा रही थी। यह घोषणा पहले भी हो सकती थी, लेकिन मालूम चला कि भाई अमित शाह शॉक ट्रीटमेंट देना चाहते हैं कांग्रेस पार्टी को। ये पूर्व मुख्यमंत्री हैं, एक पूर्व मुख्यमंत्री महाराष्ट्र के अंदर कांग्रेस पार्टी के सबसे बड़े लीडर अशोक चौहान, वो Bharatiya Janata Party में आ गए। और ये दूसरा शौक देना था समय के साथ साथ, और आने वाले समय में कई सारे शौक इस तरह के लगने वाले हैं। Kamal Nath जैसे बड़े बड़े लीडर कांग्रेस पार्टी को छोड़ के Bharatiya Janata Party में शामिल होना चाह रहे हैं। तो 19 तारीख को इसकी घोषणा कर दी जाएगी। डील क्या है? डील वही है कि बेटे को लोकसभा का टिकट दिया जाए और सरकार बनेगी तो उनको कोई मंत्रालय मिल जाए, और वो अपने साथ एक अकेले नहीं आने वाले हैं। बताया जा रहा है 10 से 12 विधायक वो कांग्रेस पार्टी के टूट के वो पहुंचने वाले, और कई सारे बड़े लीडर्स को ऑलरेडी मध्य प्रदेश में Bharatiya Janata Party में डाल दिया गया है। वो लोग राजकीय स्तर पे भोपाल में वो Bharatiya Janata Party में शामिल होते चले जा रहे हैं। तो ये तो राहुल गांधी के लीडरशिप के ऊपर बहुत बड़ा दाग लग गया है। जो तमाम पुराने लीडर्स हैं, एक्सपीरियंस्ड लीडर्स हैं, वो एक मैसेज देना चाह रहे हैं राहुल गांधी उन तमाम लीडर्स को जो यूपीए सरकार के दौरान मंत्री थे, जो सोनिया गांधी के साथ सोनिया गांधी को बिल्कुल मेन फ्रेम में लाने के लिए जिन लोगों ने मेहनत की, वो लोग जो रा-, राजीव गांधी के साथ काम कर रहे थे, उन लोगों के लिए राहुल गांधी ने कह दिया कि अब आपको ज्यादा कष्ट उठाने की आवश्यकता नहीं है। ये नया कांग्रेस है, ये वामपंथियों द्वारा डायरेक्टेड एंड प्रोड्यूस्ड कांग्रेस है। ये सिनेमा हम चलाएंगे, हम डायरेक्टर हैं, आप लोगों की कोई जरूरत नहीं है। तो ये कांग्रेस पार्टी नहीं, राहुल गांधी के नेतृत्व की वजह से ये तमाम सीनियर लीडर्स छोड़ छोड़ के जा रहे हैं। भाई, पार्टी में आपने पूरी जिंदगी खपा दी और आखिरी वक्त पे जब आपको पार्टी के द्वारा पुरस्कृत करना चाहिए, आपको पड़ रही है गालियां, तो कौन इस गांधी परिवार की चटुकारता और गुलामी को बर्दाश्त करेगा? अब सवाल Bharatiya Janata Party से भी है कि इतने सारे कांग्रेस के लीडर्स आ जाएंगे अंदर, तो फिर BJP के जो वर्कर्स हैं वो कहां जाएंगे, कहां जाएंगे ये? उसको एडजस्ट करने का काम Bharatiya Janata Party के केंद्रीय लीडर्स को करना पड़ेगा। इस तरह की खबरों से पार्टी छोड़ के, कांग्रेस छोड़ के, बाकी दलों को छोड़ के Bharatiya Janata Party में बड़े-बड़े लीडर्स ज्वाइन कर रहे हैं। इसका एक फायदा तो होता ही है, लेकिन इसका एक दूसरा पहलू भी है कि आप चुनाव से ठीक पहले दुश्मनों से ही, दुश्मनों के लिए दरवाजे आप खोल देते हो, तो इससे कार्यकर्ताओं के बीच एक गलत संदेश भी जाता है। घोषणा 19 तारीख को होगी, हमारी नज़र बनी हुई है। आप देखते रहिए capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।